हेलो दोस्तों दोस्तों NCERT science सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग क्लास एट का पहला चैप्टर हम लोग कंप्लीट करने जा रहे हैं और बहुत सारा चैप्टर ऑलरेडी हम कंप्लीट करा चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप उसको देख सकते हैं। दोस्तों अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला चैप्टर है दोस्तों, इसमें हम लोग को जानना है फसल के बारे में, फसल का उत्पादन कैसे होता है और इसको हम लोग कैसे प्रबंध करते हैं, कैसे इसको रखते हैं, इस सब चीज़ों को हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। देखिए फसल किसे कहते हैं। फसल का मतलब होता है जब आप एक ही तरह का पौधा, जब आप एक ही तरह का पौधा बड़े पैमाने पर उगाते हैं तो उसको हम लोग फसल कहते हैं। ठीक है, जैसे गेहूं का फसल हो गया, ठीक है, धान का फसल हो गया, दाल का फसल हो गया, कोई सब्जी का फसल हो गया, समझे। तो एक ही पौधा को जब बड़े पैमाने पर आप उसको लगाते हैं खेतों में तो उसको हम लोग फसल बोलेंगे। फसल दो तरह के होते हैं, तीन तरह के होते हैं, लेकिन दो तरह के आप पहले ध्यान रखिएगा। एक फसल जो होता है जिसको हम लोग खरीफ फसल बोलते हैं और एक फसल जो होता है जिसको हम लोग रबी फसल बोलते हैं। ठीक है, खरीफ फसल किसे कहते हैं? तो ऐसा फसल जो वर्षा ऋतु में बोया जाता है उसे हम लोग खरीफ फसल कहते हैं। ठीक है, खरीफ फसल का उदाहरण है, ठीक है, खरीफ फसल का उदाहरण क्या है? जैसे धान हो गया, मकई हो गया, सोयाबीन हो गया, मूंगफली हो गया, कपास हो गया, इस सबको हम लोग बोलेंगे खरीफ फसल। ठीक है, खरीफ फसल कहाँ से कहाँ होता है? तो खरीफ फसल जो होता है जून से सितंबर तक रोपा जाता है। ठीक है, किसको? खरीफ फसल को। और इसका उदाहरण आप समझ गए, धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास। रबी फसल किसे कहते हैं? तो जो शीत में, शीत मतलब ठंडा में जो फसल उगाए जाते हैं उसको हम लोग रबी फसल बोलेंगे। यह फसल जो होता है अक्टूबर से मार्च तक होता है, अक्टूबर से मार्च। तो याद रखिएगा रबी फसल जो होगा अक्टूबर से मार्च में होगा, मतलब ठंडा के दिनों में होगा। अक्टूबर से लगभग हल्का हल्का ठंडा स्टार्ट हो जाता है और जो बारिश स्टार्ट होता है वो जून से सितंबर होता है। इस बीच में आपका कौन सा फसल होगा? खरीफ फसल होगा। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे रबी फसल के उदाहरण क्या है। तो देखिए ठंडा में जो फसल उगाए जाते हैं जैसे गेहूं हो गया, चना हो गया, बहुत सारा दाल होता है, सरसों हो गया, अलसी हो गया, ये सब जो है, ये सब क्या है, ये रबी फसल है। अब हम लोग जो कृषि करते हैं उसके लिए कुछ नियम होते हैं, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कृषि पद्धतियाँ बोलेंगे। जैसे सबसे पहले कृषि में क्या करते हैं, मिट्टी को तैयार करते हैं, फिर उसके बाद फसल को बुआई करते हैं, फिर खाद और उर्वरक उसमें डाल देते हैं, फिर पानी देते हैं, सिंचाई करते हैं, फिर कुछ खरपतवार भी उगता है, ठीक है, जो फसल को क्या करता है, खराब कर देता है, फसल को का जो न्यूट्रिएंट्स है, फसल का जो खाद है, उर्वरक है, उसको ये ले लेता है, तो उसको हटा देते हैं। फिर उसके बाद जब फसल पक जाता है तो कटाई करते हैं और कटाई के बाद हम लोग क्या करते हैं, जब उसमें से अनाज निकल जाता है तो उसको हम लोग क्या करते हैं, भंडारित कर लेते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग अगला बिंदु को देखते हैं, मिट्टी का पलटना तथा इसे पोला बनाना कृषि का अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य क्यों है। देखिए, मिट्टी जब तक नरम नहीं होगा तब तक अच्छा फसल नहीं होगा, इसलिए गांव में देखिएगा पहले जोता जाता है, फिर जोतने के बाद बहुत सारा ढेला हो जाता है, तो फिर उसको, ठीक है, उसको सपाट से, उसको जिसको हम लोग पाटल बोलते हैं, पाटल से उसको क्या किया जाता है, प्लेन कर दिया जाता है, मिट्टी को एकदम मुलायम बना दिया जाता है। जितना मुलायम होगा उससे होगा क्या, उसे पौधा जो होगा, पौधा का जड़ जो होगा अंदर गहराई तक जाएगा और पानी को खींचेगा और उससे उसमें अच्छा शोषण भी होगा, ठीक है, क्योंकि जड़ भूमि में गहराई तक जा सकती है अगर मुलायम अगर मिट्टी रहेगा तो, और इससे उसमें अच्छा शोषण भी होगा। भुरभुरी मिट्टी में रहने वाला जो केचुआ होता है उससे क्या होगा, सूक्ष्म जीव को वृद्धि करने में मदद करेगा। मिट्टी को उलट पलट करने में, खुला करने से पोषक पदार्थ ऊपर आ जाते हैं और उसको ज़्यादा उसको अगर उलट पुलट कीजिएगा तो जो भी पोषक पदार्थ है वो ऊपर आ जाते हैं और इससे पौधों का पोषक तत्व मिल जाता है, ठीक है, और पौधों का वृद्धि अच्छा होता है। मिट्टी को उलटने पलटने एवं पुला करने की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, जुताई बोलते हैं, ठीक है। ट्रैक्टर के द्वारा आजकल जुताई होता है, तो जुताई में हम लोग क्या करते हैं, मिट्टी को उलट पुलट करते हैं, जिससे पूरा जो पोषक तत्व होता है ऊपर आ जाता है और मिट्टी भुरभुरा हो जाता है, जिससे केचुआ उसमें क्या करेगा, सूक्ष्म जीव को वृद्धि करेगा, ठीक है, और जड़ जो होगा अंदर तक जाएगा। बुआई और सिंचाई के लिए खेत को समतल कैसे किया जाता है, तो जोताई के बाद हम लोग क्या करते हैं, खेत को, जो खेत होता है उसको बराबर करते हैं, किससे, पाटल से, ठीक है, जिसको अपने भाषा में हम लोग हेंगा बोलते हैं। अगला है मिट्टी को भुरभुरा बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। तो मिट्टी को भुरभुरा बनाने के लिए हम लोग ट्रैक्टर में जो ये पार्ट आप देख रहे हैं, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं कल्टीवेटर, ठीक है, या कुदाली से भी हाथों द्वारा किया जाता है। और पहले के ज़माना में जो बैल से हम लोग करते थे जिसको हल बोलते हैं, हल से भी मिट्टी को भुरभुरा किया जाता है, ठीक है, जिसको हम लोग अपने भाषा में खेत का जोताई बोलते हैं। खेत का जोताई हल से भी होता है, कुदाल से भी होता है और कल्टीवेटर से भी होता है, ठीक है। कल्टीवेटर किस में लगा होता है, ट्रैक्टर में। अगला है हल का कार्य क्या होता है, तो हल का कार्य वही होता है, मिट्टी को क्या करना, जोतना। हल का उपयोग होता है जुताई में, ठीक है, खाद मिलाने में भी हम लोग उपयोग करते हैं और खरपतवार निकालने में, ठीक है, और मिट्टी खोदने में भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। हल बना होता है, हल में तीन भाग होता है, ध्यान दीजिए, ठीक है, हल में तीन भाग होता है। ये वाला जो भाग है, ये वाला जो भाग होता है इसको हल शेप बोलते हैं। और ये जो जहाँ पे ए, स्टील का जो पत्ती लगा रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फाल बोलते हैं, ठीक है। और जो कंधा पर रहता है बैल के उसको हम लोग जोत बोलते हैं, ठीक है। तो जो कंधा पर रहेगा लकड़ी उसको जोत बोलेंगे, ठीक है, और जिसे जोतेंगे जिस पार्ट से उसको हम लोग हल बोलेंगे, और जो लकड़ी उसमें लगा रहता है उसको हम लोग हल शेप बोलते हैं, ठीक है। तो हल बना होता है, यह औजार लकड़ी और कुछ भाग का बना होता है जिससे एक जोड़ी बैल की सहायता से खींचा जाता है। हल शाफ्ट और फाल किसे कहते हैं, तो फल के मतलब जो फाल होता है लकड़ी वाले भाग को हम लोग हल शाफ्ट बोलते हैं, जबकि तिनकोन पत्ती जो होता है जो लोहा का होता है उसको हम लोग फाल बोलते हैं। यही जोताई में मदद करता है। कुदारी का उपयोग क्या होता है, तो इसका उपयोग खरपतवार निकालने एवं मिट्टी को भुरभुरा करने में हम लोग कुदाल का इस्तेमाल करते हैं।
आजकल जुताई ट्रैक्टर द्वारा संचालित कल्टीवेटर से किया जाता है, जो श्रम और समय दोनों की बचत करता है। बुआई में अच्छे गुणवत्ता वाले साफ एवं स्वस्थ बीजों का चयन किया जाता है। जब भी हम लोग बुआई करते हैं, मतलब बीजों को, ठीक है, रोपते हैं, मिट्टी में रोपते हैं, तो वहाँ पे हम लोग कैसा बीज चुनते हैं, स्वस्थ बीज को चुनते हैं और साफ बीज को चुनते हैं, ठीक है। और गांव में देखे होंगे बीजों को चयन के लिए आप देख सकते हैं, जो पानी में बीजों को रखा जाता है, जो ऊपर आ जाता है मतलब वो खोखले बीज होते हैं, ठीक है, वो अच्छे बीज नहीं होते हैं, स्वस्थ बीज नहीं होते हैं, और जो डूब जाते हैं वो अच्छे बीज होते हैं और उनका हम लोग क्या करते हैं, रोपते हैं। बीजों को पानी में डाला जाता है और कुछ अच्छे स्वस्थ और स्वस्थ बीज होते हैं वे, ठीक है, ऊपर आ जाते हैं, ठीक है, और जो खराब बीज होते हैं उन वो सॉरी जो खराब बीज होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं और जो अच्छा बीज होते हैं वो नीचे जाके बैठ जाते हैं, ठीक है। अगला है, परंपरागत रूप से बीजों की बुआई में इस्तेमाल किए जाने वाले औजार किस प्रकार के होते हैं। तो पहले जो बुआई होता था उसके लिए हम लोग ट्रैक्टर का इस्तेमाल करते थे, जिसको सीड ड्रिल भी बोलते हैं, ठीक है। इसके द्वारा बीजों को समान दूरी एवं गहराई बनी रहती है। अब अगर आप पौधों को लगाते हैं तो पौधों के बीच में उचित दूरी होना अनिवार्य है। देखिए, एक ही पौधा अगर एक ही जगह सब पौधा हो जाएगा तो उसको पूरा पोषक तत्व नहीं मिल पाएगा। उसके बाद सूरज की रोशनी के लिए वो क्या करेगा, एक दूसरे से मतलब टकराने लगेगा, बात समझ रहे हैं। इसलिए पौधों के बीच में पर्याप्त दूरी होना चाहिए, जिससे उनको पोषक तत्व मिल सके, सिंचाई का पानी मिल सके, जमीन में उनका जो जड़ है नीचे तक जा सके और सूरज की रोशनी उन्हें पर्याप्त मिल सके, ठीक है। इसमें सूरज का प्रकाश हो गया, पोषक तत्व हो गया और पर्याप्त मात्रा में जल हो गया। अगला है खाद एवं उर्वरक क्या होता है। अब देखिए, जमीन में जो खाद और उर्वरक है उस तो उतना पर्याप्त नहीं है, ठीक है, तो ऊपर से भी खाद देना पड़ता है ताकि अधिक से अधिक फसल हो सके, ठीक है। तो वह पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक तत्व, पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है, उससे हम लोग क्या बोलेंगे, खाद या उर्वरक बोलेंगे, ठीक है। खाद एवं कार्बनिक पदार्थ पौधे एवं जंतु अपशिष्ट से प्राप्त होते हैं। खाद जो होते हैं कहाँ से प्राप्त होंगे, जंतु और पौधों के अपशिष्ट से प्राप्त होते हैं। जबकि ध्यान रखिएगा, जो उर्वरक होता है जिसको फर्टिलाइजर भी बोलते हैं, यह जो होता है रासायनिक पदार्थ होता है जिसमें विशेष पोषक तत्व होते हैं, ठीक है, इसमें खास पोषक तत्व होता है, जबकि खाद में जो होता है पूरा पोषक तत्व समान होता है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे उर्वरक के उदाहरण, बहुत इंपॉर्टेंट है। यूरिया हो गया, अमोनिया सल्फेट हो गया, सुपर फॉस्फेट हो गया, पोटास हो गया, एनपीके हो गया, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटासियम, ये सब जो है फर्टिलाइजर का एग्जाम्पल है, उर्वरक का उदाहरण है, ठीक है। अब देखिए मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए क्या करना चाहिए, तो देखिए मिट्टी की उर्वरता जो है, ठीक है, उसको बनाए रखना है तो उसके लिए क्या करना चाहिए, उर्वरकों के स्थान पर जैविक खाद का इस्तेमाल करना चाहिए।
उसके बाद दो फसलों के बीच में, ठीक है, के बीच खेत को कुछ समय देना चाहिए। एक फसल हो गया, फिर कुछ गैप करके दूसरा फसल लगाना चाहिए। खाद के प्रयोग से मिट्टी गठन एवं जल अवशोषण क्षमता में वृद्धि होती है। जैविक खाद देना चाहिए। एक फसल के बाद खेत में दूसरी किस्म की फसल लगाना चाहिए। जैसे धान का लगा दिए तो अगली बार धान का नहीं, गेहूं का लगाइए, गेहूं का लगा दिए तो धान का लगाइए, मतलब फसल बदल बदल के आपको लगाना है। अब देखिए, जैविक खाद जो होता है उर्वरक की अपेक्षा अधिक अच्छी मानी जाती है। इसका मुख्य कारण क्या है? इसका मुख्य कारण क्या है? मतलब जो जैविक खाद होता है वो फर्टिलाइजर से, उर्वरक से अच्छा होता है। क्यों होता है पहले समझ लीजिए, दोनों में अंतर क्या है। देखिए, उर्वरक जो होता है यह मानव निर्मित होता है, ये कंपनी से में बनता है, जबकि खाद जो है ये प्रा, प्राकृतिक पदार्थ होता है जो गोबर और पौधों के अवशेष से बनता है, ठीक है। उर्वरक का उत्पादन बताइए दिए फैक्ट्रियों में होता है, खाद जो होता है खेत में बनाई जा सकती है, ठीक है। उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। जबकि खाद से मिट्टी को नमी भी मिलता है, ह्यूमस भी प्राप्त होता है। उर्वरक में पादप पोषक जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटासियम प्रचुर मात्रा में होता है, ठीक है। इसमें खास जो होता है खास पोषक तत्व होता है, जबकि खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होते हैं, ठीक है। लेकिन ये पौधों को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, जबकि ये पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं अगर आप अधिक मात्रा में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो जैविक खाद जो होता है इससे मिट्टी की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है, इससे मिट्टी भुरभुरी एवं पुरश हो जाती है, सरंध्र हो जाती है, जिसके कारण गैस विनिमय सरलता से होता है। मतलब मिट्टी जब भुरभुरा हो जाएगा तो गैस उसमें आएगा जाएगा, ठीक है। इससे मित्र जीवाणु की संख्या वृद्धि होती है, ठीक है। जो जीवाणु है जो पौधों को, ठीक है, नाइट्रोजन देते हैं, उनकी संख्या क्या होगा, वृद्धि होगा। अगला है दोस्तों, सिंचाई के प्रारंभिक तरीके क्या होते हैं, इस पर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। पहला है मोट घिरनी, मोट जिसको घिरनी भी बोलते हैं हम लोग। दूसरा है चैन पंप, तीसरा है ढेकली, चौथा है रहट, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो ये वाला जो देख रहे हैं, ठीक है, जो हम लोग चैन से निकालते हैं, घिरनी की तरह होता है, इससे हम लोग पानी नीचे से निकालते हैं, तो इसके द्वारा जो सिंचाई होता है उसको क्या बोलते हैं, मोट, या उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, घिरनी बोलेंगे, ठीक है। हाँ, ये जो देख रहे हैं आप चैन पंप द्वारा, तो इसको चैन पंप बोलेंगे, ठीक है। और ये ढेकली द्वारा जो पानी निकालते हैं, इससे जो सिंचाई होगा उसको ढेकली बोलेंगे। और रहट बैल के मदद से ये नसते रहता है, इसके द्वारा जो पानी निकलेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे रहट, ठीक है। अब देखिए आधुनिक विधियां जो है दो तरह का है, एक छिड़काव यंत्र और एक होगा ड्रिप यंत्र, ठीक है। छिड़काव यंत्र क्या होता है, देखिए छिड़काव यंत्र में जो पानी हम लोग देते हैं पौधों को, ठीक है, उसमें क्या करते हैं, छिड़कते हैं।
देखिए छिड़काव यंत्र क्या होता है? छिड़काव यंत्र का उपयोग जो होता है समतल भूमि के लिए किया जाता है, जहां पर जल का कम मात्रा होता है, ठीक है, इससे जल बचता है। इसमें नलों के ऊपर क्या होता है, नोजल होता है, ये नोजल जो होता है घूमते रहता है और इससे पानी जो होता है छिड़काव के रूप में पौधों पर पड़ता है, ठीक है, लेकिन इसमें भी थोड़ा बहुत पानी का नुकसान हो जाता है, ठीक है, तो ये छिड़काव के रूप में पानी जो होता है पड़ता है, इसमें नोजल होता है, ध्यान रखिएगा। अगला है ड्रिप यंत्र क्या होता है? ये बहुत ही अच्छा मेथड होता है, ठीक है, इसमें पानी का बर्बादी नहीं होता है। इस विधि में जल बूंद बूंद करके सीधे पौधों की जड़ में, पौधा के जड़ में गिरेगा, ठीक है, और ये फलदार पौधों, बगीचे एवं वृक्षों को पानी देने के लिए बहुत ही अच्छा तरीका होता है। इस विधि में जल बिल्कुल बर्बाद नहीं होता है क्योंकि ये जड़ पे जाके गिरता है, ठीक है, इसमें छिड़काव नहीं होता है, बूंदे बूंद जड़ पर जाके गिरेगा, ठीक है। अगला है यह जल की कमी वाले क्षेत्र के लिए वरदान है, ध्यान रखिएगा। खरपतवार किसे कहते हैं? देखिए जब पौधा लगाते हैं तो उसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे पौधे भी उग जाते हैं प्राकृतिक रूप से जो हमारे लिए जरूरी नहीं होते हैं, बात समझ रहे हैं, लेकिन वो क्या करते हैं, फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि फसल का जो पोषक है उसको वो खर्च कर लेते हैं, ठीक है। जो आप सिंचाई के लिए पानी दे रहे हैं उस सिंचाई वाला पानी को ये खुद इस्तेमाल कर लेते हैं, जिससे फसल का जो वृद्धि होता है उस पर असर पड़ता है। इसीलिए खरपतवार जो होते हैं वो पौधों को क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। तो इसका उपाय होना चाहिए। तो इसका उपाय क्या करते हैं हम लोग, इसको खुरपी से या कुदाल से या उसको जुताई कर देते हैं और उसको उसी में छोड़ देते हैं, उसको बाहर नहीं ले जाते, उसी में छोड़ देते हैं, सूख जाता है, सूख के फिर ये क्या करता है, मिट्टी में मिल जाता है और ये पौधों को पोषक दे देता है, ठीक है। तो ये जिंदा रह के नुकसान पहुंचाता है, लेकिन जब इसको काट उट के छोड़ देते हैं खेत में तो ये पौधों को क्या करता है, पोषक देता है, ठीक है। खरपतवार पौधों को कैसे नुकसान पहुंचाते हैं, तो ये जल जो होते हैं, जल लेते हैं, पोषक लेते हैं, ठीक है, प्रकाश की किरणें ले लेते हैं, ठीक है, जिससे पौधों की जो, ठीक है, वृद्धि होती है उसमें क्या करते हैं, ये बाधक होते हैं। निराई किसे कहते हैं, तो खरपतवार हटाने की जो प्रक्रिया होता है उसको निराई कहते हैं, याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट। फसल उगने से पहले आप निराई कब करेंगे, मतलब खरपतवार को कब हटाएंगे, तो देखिए फसल उगने से पहले खेत जोतने में खरपतवार उखाड़ने एवं हटाने में सहायता मिलती है, ठीक है। फसल उगाने से पहले खेत जोतने में खरपतवार को उखाड़ लीजिए, या हाथ से भी उखाड़ा जा सकता है, ठीक है, और उसको छोड़ दीजिए, सूख जाएगा, मिट्टी में मिल जाएगा। खरपतवार हटाने का जो सबसे अच्छा समय होता है जब खरपतवार में फूल और बीज बनने लगेगा, उससे पहले उखाड़ दीजिए। खरपतवार पौधों को हाथ से जड़ सहित उखाड़ कर, हाथ से भी उखाड़ सकते हैं उसको, या उसको काट लीजिए, क्या बोलते हैं उसको, हौसली से, फसुली से काट लीजिए उसको। खरपतवार नाशी किसे कहते हैं, तो कुछ ऐसे भी रसायन होते हैं जिसको अगर छिड़क दीजिएगा तब भी खरपतवार क्या होंगे, मर जाएंगे, ठीक है। तो वैसे रसायन को हम लोग क्या बोलेंगे, खरपतवार नाशी बोलेंगे। खरपतवार नाशी का उदाहरण क्या है, तो खरपतवार नाशी को जल में मिलाकर स्प्रे की सहायता से खेत में छिड़काव करते हैं, ठीक है।
छिड़काव करते समय ये जो होते हैं, जो आदमी छिड़काव करता है अपने मुंह को क्या करता है, ढक लेता है, ठीक है, क्योंकि इसका प्रभाव जो होता है अगर शरीर पे पड़ेगा या सांस के द्वारा अंदर चला गया तो बुरा प्रभाव पड़ता है। कटाई किसे कहते हैं? तो फसल के काटने की जो प्रक्रिया होता है उसको कटाई बोलते हैं। कटाई के दौरान जो पौधों को खींचकर या उसको काट लिया जाता है, ठीक है। अनाज को पकाने में लगभग कितना समय लगता है? तीन से चार महीने लगता है। किसकी सहायता से कटाई की जाती है? तो कटाई जो किया जाता है हम लोग क्या बोलते हैं उसको दरांती बोलते हैं, ठीक है, और अपने भाषा में हम लोग उसको हसुआ बोलते हैं, ठीक है। हार्वेस्टर किसे कहते हैं? तो अब मशीन का उपयोग किया जाता है फसलों की कटाई के लिए, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, हार्वेस्टर बोलेंगे। थ्रेसिंग किसे कहते हैं? तो थ्रेसर का नाम सुनने की है, ठीक है। थ्रेसर जो होता है फसल से क्या करता है, फसल जो आया है उसे बीज को क्या करता है, बीज को भूसा से अलग करता है, ठीक है। तो बीज को भूसा से अलग करने की जो प्रक्रिया होता है उसको थ्रेसिंग बोलते हैं, और इसके लिए जो मशीन होता है उसको हम लोग थ्रेसर बोलते हैं, या उसी को अब कंबाइंड मशीन बोला जाता है। कंबाइंड मशीन क्या होता है, फसल को काटे दे, कंबाइंड नामे है, कंबाइंड मशीन जो हो गया पूरा काम कर लेता है, ये फसल को काटेगा भी, फिर उसको फसल का जो बीज है उसको भूसी को भी अलग कर लेता है, ठीक है। अब थ्रेसर का कम इस्तेमाल होता है, अब सीधा कंबाइंड मशीन का इस्तेमाल होता है। कटाई ऋतु के समय कुछ विशेष पर्व होते हैं, याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है, पोंगल हो गया, बैसाखी हो गया, होली हो गया, अभी जो होली बीता है, दिवाली हो गया, नबानिया हो गया, बिहू हो गया, ये सब जो है विशेष पर्व है। कब? कटाई के समय। किसान अपनी फसल भंडारण कैसे करते हैं? तो देखिए फसल भंडारण करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बेरी उरी में रख देते हैं, लेकिन बड़ा स्केल पर ज़्यादा अगर करना रहता है तो उसको किस में करते हैं, बोरा में करते हैं, जो जूट का बना होता है, ठीक है, या धातु का टीन उन का बना रहता है उसमें करते हैं। और अनाज का बड़े पैमाने पर भंडारण कहाँ किया जाता है, साइलो में किया जाता है, ठीक है।
देखिए आप यही साइड है, इसी में फसल को भंडारित किया जाता है। घरों में अनाज के भंडारण में किस चीज़ का उपयोग किया जाता है? तो घरों में जो अनाज होता है उसमें हम लोग नीम का पत्ती मिला देते हैं ताकि उसमें।
जो कीटाणु है वो बाहर रहते हैं। दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।